जहाँ इंडिया गठबंधन ने एक तरफ 14 पत्रकारों का बहिष्कार किया है, वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस के एक मुख्यमंत्री ने नफरती, दंगाई, फर्जी और झूठी खबर चला रहे पत्रकारों को सीधे जेल भेजने का आदेश दे दिया है। कर्नाटक के मुख्यमंत्री ने पुलिस को आदेश दे दिया कि वो फर्जी खबर चला रहे हैं, पत्रकारों पर कार्रवाई करें और उन्हें सलाखों के पीछे भेजें। मुख्यमंत्री ने साफ तौर से कहा है कि कर्नाटक की जनता ने बदलाव के लिए वोट दिया था, ऐसे में हम जनता के लिए जवाबदेह हैं। दरअसल सुधीर चौधरी द्वारा कर्नाटक की खबर को हिंदू मुस्लिम का रंग देने की वजह से पहले ही एक मामला तूल पकड़ा हुआ है। सुप्रीम कोर्ट भी सुधीर चौधरी को उसके घटिया हरकत की वजह से लताड़ चुका है और सुधीर चौधरी के केस पर जांच की बात कही है। उन सब के बीच कर्नाटक के मुख्यमंत्री ने अपनी पुलिस को साफ तौर से आदेश दिया कि वो ऐसे फर्जी और झूठी खबर चलाने वाले पत्रकारों को मजा चखाएं, जिससे साफ है कि सुधीर चौधरी के अलावा गोदी के कई पत्रकार अगले कुछ दिनों में कर्नाटक का चक्कर काटते हुए नजर आएंगे। नमस्कार, आदाब, आप देख रहे हैं Khabar अड्डा और मैं हूं आपके साथ सुंबुल इरम। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे अपील है कि आप हमारे ज्वाइन के बटन का इस्तेमाल कर ज्यादा से ज्यादा Khabar अड्डा के मेंबर बने। तो भैया, अब इंडिया गठबंधन अपना रुख साफ कर चुका है। वो नफरती, दंगाई और सत्ता के तलवे चाटने वाले पत्रकारों को बख्शने के मूड में बिल्कुल भी नहीं है। विपक्ष ने 14 लोगों के बहिष्कार की एक लिस्ट जारी की है, जिससे पहले से ही हड़कंप मचा हुआ है और अब विपक्ष कुछ और लोगों को बैन करने की तैयारी कर रहा है, क्योंकि नफरती और दंगाई मानसिकता के लोगों के साथ देश में अमन, शांति और सुकून की बात बिल्कुल भी नहीं हो सकती है। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस ने कड़ा रुख अख्तियार कर लिया है, क्योंकि जिस तरह से पत्रकार पत्रकारिता के नाम पर सत्ता के तलवे चाटते हैं, विपक्ष को बदनाम करने के लिए किसी भी हद तक गिर जाते हैं और झूठी खबर चलाकर विपक्ष को बदनाम करने का कोई रास्ता नहीं छोड़ा जाता है। ऐसे में अब कर्नाटक के मुख्यमंत्री ने अपनी पुलिस को साफ आदेश दे दिया है कि ऐसे फर्जी खबर चलाकर गुमराह करने वाले लोगों को मजा चखाया जाए। मुख्यमंत्री ने पुलिस से कहा कि वो इस बात का इंतजार ना करे कि कोई उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज कराए तब ही कार्रवाई करें, बल्कि जैसे ही कोई मामला संज्ञान में आए तो वो स्वेच्छा से उस पर कार्रवाई करें। दिवायर की खबर में साफ तौर से लिखा है कि कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने शुक्रवार को राज्य पुलिस को गलत सूचना, नफरत फैलाने वाले भाषण और मोरल पुलिसिंग में शामिल लोगों के खिलाफ स्वैच्छिक एफआईआर दर्ज करके सक्रिय रूप से कानूनी कार्यवाही शुरू करने का निर्देश दिया। उन्होंने कहा कि पुलिस को ऐसे मामलों में शिकायत दर्ज होने का इंतजार नहीं करना चाहिए। हिंदुस्तान टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक सिद्धारमैया ने कहा कि लोगों ने नेतृत्व परिवर्तन के लिए मतदान किया था और सरकार को उसके अनुसार जवाबदेह होना चाहिए।
मुख्यमंत्री ने कहा, हम कानून को अपने हाथ में लेने वाले किसी भी व्यक्ति के प्रति जीरो टॉलरेंस रखते हैं, चाहे वो कोई भी हो, उनका धर्म या पार्टी संबद्धता कुछ भी हो। हम ये सुनिश्चित करना चाहते हैं कि राज्य में कोई सांप्रदायिक हिंसा ना हो। समाज की शांति भंग करने वालों के खिलाफ स्वतः संज्ञान लेते हुए एफआईआर दर्ज करवाई जानी चाहिए। कर्नाटक के मुख्यमंत्री का ये बयान भ्रामक जानकारी प्रसारित करने के लिए आज तक के खिलाफ मामला दर्ज करने के एक दिन बाद आया है, जब कर्नाटक पुलिस ने एक सरकारी सब्सिडी कार्यक्रम के संबंध में भ्रामक जानकारी प्रसारित करने के आरोप में आज तक और उसके सलाहकार संपादक सुधीर चौधरी के खिलाफ एफआईआर दर्ज की थी, जिसके बाद सुधीर चौधरी ने केस रद्द करने के लिए कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था, जहां कोर्ट ने सुधीर चौधरी को खूब लताड़ लगाई और सुधीर के केस को रद्द करने के बजाय उस पर पुलिसिया जांच की बात कही। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार तक सुधीर चौधरी की गिरफ्तारी पर रोक लगा दी है। ऐसे में देखने वाली बात यह होगी कि कल सुप्रीम कोर्ट से सुधीर चौधरी को लेकर क्या फैसला आता है। लेकिन एक बात तो पूरी तरह से साफ है कि सुधीर चौधरी को लेकर कोर्ट की टिप्पणी सख्त थी। ऐसे में एक मुख्यमंत्री द्वारा अपनी पुलिस को आदेश देना कि वो झूठी, फर्जी और भ्रामक खबर फैलाने वालों को सलाखों के पीछे भेजे, इसके कई मायने हैं और आने वाले दिनों में गोदी मीडिया के कई ऐसे पत्रकार अब कर्नाटक का चक्कर लगाते नजर आ सकते हैं। तो मुख्यमंत्री के इस आदेश को आप कैसे देखते हैं, हमें कमेंट कर जरूर बताएं। और हमारी फ्री जर्नलिज्म को आपके सपोर्ट की जरूरत है, वो तभी होगा जब आप जितना ज्यादा यूट्यूब पर ज्वाइन का बटन इस्तेमाल कर हमारे मेंबर बनेंगे और इससे हमारी हौसला अफजाई करेंगे। साथ ही अगर अब तक आपने हमारे चैनल Khabar अड्डा को यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी कर लीजिए।